दोनी से हुई नोग जोंग पर मनीश पांडे का बड़ा बयान भारत और दक्षिन अफ्रीका के बीच दूसरे टीडट मैच में टीम इंडिया भले ही छेविकेट से हार गई हो लेकिन इस मैच में रोमांच की कोई कमी नहीं रही और मैच के बीच में तो एक ऐसा वाक्य आ गया जिसने सब को बोलने पर मजबूर कर दिया दरसल यह तो आपको पता ही है कि महेंदर सिंग दोनी ने मनीश पांडे को गुष्ट से में बुरा भला कह दिया था और यह सब कुछ कैमरे पर रिकॉड हो गया जिसके बाद पूरे इंटरनेट पर यहीं चाया रहा लेकिन अब मनीश पांडे का इस पूरे घटना क्रम पर बयान आया है मनीश पांडे ने बड़ा दिल दिखाते हुए कहा कि दोनी भाई हम सब के सीनियर हैं वे जो भी कहते हैं हम सब की भलाई के लिए ही कहते हैं और हमें पता है दोनी भाई गुसा नहीं हो सकते यह खेल का एक हिसा है गौर तलब हो कि दूसरे टीबीस मैच में महेंदर सिंग दोनी 20 वे ओवर के दोरान गुसा हो गए थे दरसल हुआ यूँ था कि मनीश पांडे महेंदर सिंग दोनी की तरफ नहीं देख रहे थे ऐसे में दोनी ने उन्हें पहले ही कहा था कि रन लेने के लिए तैयार रहना लेकिन मनीश पांडे कहीं और देख रहे थे जिसको लेकर दोनी बेहत गुसा हो गए हाला कि बाद में ताब अर्तोर रन बनाते हुए टीम इंडिया के इन दोनों बल्ले बाजों ने टीम इंडिया का स्कोर 180 रन पर पहुंचा दिया था आपको बता दें कि इस मैच में दक्षिन अफरीका ने टॉस जीता और पहले गेंद बाजी चुन्नी थी भारतिय टीम ने 189 रनों का लक्षि दक्षिन अफरीका के सामने रखा था और दक्षिन अफरीका के बल्ले बाजों ने लक्षि को हासिल कर लिया जिससे दक्षिन अफरीका टीम ने सीरीज में एक एक की बराबरी कर ली है तो देखना होगा तीसरे मैच में भारतिय टीम तीस से टी डट मैच में किस रणनीती के साथ उतरती है फिलाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले जो क्रिया